Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ अरबी की बहुत ही लाजवाब और स्वादिष्ट पकौड़े वाली सब्जी। आपको इतना पसंद आएगा ना कि बस आप बना ही लोगे। आप देख सकते हो कितनी देखने में डिलीशियस लग रही है ना, आप पूछो ही मत। बिल्कुल नए तरीके से और यूनिक बताऊंगी, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। मैंने यहाँ चावल और चने की दाल को रात भर भिगो के रख दिया था। आप चाहें तो पॉकेट वाला बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उसमें चावलों का आटा ऐड कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ इस तरीके से बनाने से ना बहुत ही डिलीशियस बनते हैं। तो मैंने यहाँ चावल चावल और चने की दाल को रात भर भिगो के रख दिए थे और अच्छे तरीके से सूख हो चुका था। तो हम मिक्सी ग्राइंडर में इसको पीस ले और बिल्कुल थिक सा पेस्ट बनाना है हम इस, इसका। आप देख सकते हैं, अगर ज़्यादा गाढ़ा लगे तो हम इसमें पानी ऐड कर सकते हैं, बट थिक ही रहेगा ये। तो ऐसे ही करके मैंने दो बारी में अच्छे तरीके से सभी को पीस लिया था। और मसाले में हम यहाँ लेंगे जीरा, गोल मिर्च पाउडर तीन मैंने लिया है, हरी मिर्च, लहसुन और दालचीनी का टुकड़ा, छोटी इलायची दो बे लीव्स और आम का अचार दो लिया है, ताकि इसमें जो मुंह का जो काटता है ना वो बिल्कुल भी नहीं काटेगा। और आप इसमें कस्तूरी मेथी भी पीस सकते हैं। सारे को मैंने ले लिया, मसाले को मिक्सी जार में डाल दिया है और आम का अचार जो था मैंने उसको भी डाल लिया और सभी को डाल के अच्छे तरीके से पीस लेंगे। आप चाहें तो लेमन डाल सकते हैं, लेमन का यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ आम का अचार डाल रही हूँ। इससे ना स्वाद बहुत ही अमेजिंग आता है, इसलिए मैंने आम आम का अचार का यूज़ किया। अगर आपके घर में आम का अचार है तो आप भी डालो। वही पेस्ट जो मैंने पीसा हुआ है इसमें डाल लेंगे, ताकि हम पत्ते में डालें तो उसका कड़वा जो भी थोड़ा बहुत मुँह काटता है वो बिल्कुल भी नहीं काटेगा। फिर हम धनिया पाउडर और टर्मरिक पाउडर ऐड कर देंगे और जो भी हमने मसाला पीसा था और बचा के रख दिया है हमने करी बनाने के लिए ग्रेवी, तो अच्छे तरीके से यहाँ मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही थिक सा पेस्ट है, ताकि ये बिल्कुल भी कहीं से पतला रहेगा ना तो चूने लगता है। आप देख सकते हो नमक स्वाद अनुसार ऐड कर ले इसमें और अच्छे तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हमें आप देख सकते हैं, अब हम क्या करेंगे, हमने लिए है arbi k patte और इन सारे पत्ते के एक एक करके हमने अच्छे तरीके से धो लिया है, ताकि जो भी डट हो वो निकल जाए। तो हमने बहुत ही अच्छे तरीके से सारे को धो लिया और जो भी इसका पीछे का पार्ट होता है ना, निकला होता है डंठल, हम सभी को तोड़ लेंगे पत्तों में से, ताकि बिल्कुल भी वो ना हो। तो हमें जो आप ध्यान रखें कि डंठल बिल्कुल तोड़ ही देना है। आप इसके चाहो तो सब्जी में ग्रेवी में यूज़ कर सकते हैं, फेंकना बिल्कुल भी नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, जो भी हमने बना लिए थे मसाले देख सकते हैं आप, अब यहाँ लगा लेंगे हम बारी बारी से सारे पत्ते में लगा लेंगे, छोटे बड़े जो भी पत्ते हैं रख रख के अच्छे तरीके से लगाते जाएंगे सारे पत्ते पे। हमें एक बार ये मेरी रेसिपी फ्रेंड ज़रूर ट्राई करना, इतनी अच्छी और डिलीशियस बनी थी ना कि सबने घर में बहुत तारीफ़ किया था, बहुत ही अच्छा बना था। आप देख सकते हो, कहना कि आप एक बार मेरे तरीके से ट्राई करना और फीडबैक ज़रूर शेयर करना। और प्लीज़ फ्रेंड्स रिक्वेस्ट है, वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
और हमें सपोर्ट करें ताकि मैं ऐसी वीडियो लेके आऊँ तो आपके पास आपको सबसे पहले मिल जाए। तो आप देख सकते हैं फिर इसको फोल्ड कर लेना और देन हमें लेना है कॉटन के धागे। कॉटन के धागे से अच्छे तरीके से इसे हम इसको बाँध कवर कर लेंगे ताकि हम जब भी इसको पानी में डालें ना तो ये निकले बिल्कुल भी नहीं। तो आप देख सकते हैं मैं दूसरे भी दिखा रही हूँ आपको बांधने का तरीका ताकि आप अपने घरों में अच्छे से बाँध सकें। तो यहाँ आप जो कपड़े हम सिलते हैं ना उसके कॉटन के धागे होते हैं, आप उससे भी बाँध सकते हैं। सिर्फ यहाँ कॉटन के धागे ही हमें यूज़ करने हैं। तो हमें यहाँ फिर लेना है कढ़ाई, कढ़ाई में हमने ले लिया पानी और इसमें डाल देंगे जो भी मैंने पत्ते को बांधे थे ना वो डाल देंगे और इसको कवर करके पाँच मिनट पका लेंगे, पाँच से दस मिनट पका लेंगे। जब ये सॉफ्ट हो जाए तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से उबाल आ चुका है हमारे कढ़ाई में। तो ये बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है और सॉफ्ट हो चुका है, यकीन मानिए। अब हम इसको निकाल लिए थे और बारीक टुकड़ों में हम काट लेंगे अच्छे शेप में, पतले पतले काट लेंगे। आप देख सकते हैं ज़्यादा पतले नहीं, मीडियम हमें काटने हैं ताकि हम अच्छे से इसको फ्राई कर सकें। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने चाकू की मदद से दोनों, मैंने दो ही हमारे बने हुए थे। तो ये बहुत ही अच्छा एकदम इतना सॉफ्ट उबल चुका है ना कि पूछिए मत, बहुत ही अच्छा उबला हुआ था। आप देख सकते हैं ये शेप ऐसे रहेगा, ये देखिए। और ये मेरा कढ़ाई देन गर्म हो चुका है तो हम ये सरसों का तेल ऐड करेंगे। आप इसमें सरसों का ही तेल ऐड करें क्योंकि सरसों के तेल से ना बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है और बहुत ही अमेजिंग बनता है फ्रेंड्स। तो यहाँ मैंने सरसों का तेल डाला है और जो भी पकौड़े थे इसमें डाल लेंगे और, और इसको हम गोल्डन ब्राउन करेंगे, बिल्कुल अच्छे फ्राई करेंगे ताकि ये थोड़ा कुरकुरा हो और जब हमारे ग्रेवी में पड़े ना फिर तो पूछो ही मत, बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है। तो यहाँ बारी बारी से सभी को पलट लेंगे ताकि हमारे दोनों भाग, दोनों तरफ का भाग अच्छे तरीके से सेक जाए। तो ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ ऐसे करके बारी बारी से सभी को पलट लिया है और ये बिल्कुल अब फ्राई हो चुका है दोनों तरफ से, दोनों तरफ से फ्राई हो चुका है। तो हम एक प्लेट में निकाल लेंगे इसको। आप चाहें तो आपको अगर बेसन में भी इसको लपेट के डीप करके आप इसको छान सकते हैं। आप दो तरीके से मैं बताऊंगी आपको। तो ये तो ऐसे हो गया। अब मैं दूसरा बता रही हूँ आपको, उसी पकौड़े को लेना है और बेसन में डिप कर देना है। तो मेरे जो भी बेसन, बेसन बचे हुए थे ना फ्रेंड, मैंने उसी में डिप किया पकौड़े को और डाल देंगे हम इसी में। आप इस तरह से भी बनाओगे ना बहुत टेस्टी बनता है, दोनों ही ट्राई करें आप। तो मैंने दोनों ही तरीके बता दिए हैं आपको। और इसे भी गोल्डन ब्राउन कर लेंगे, बिल्कुल मछली की तरह फ्राई कर लेना है आपको। स्वाद में मछली की तरह अगर चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा सरसों ऐड करो, आपको लगेगा ना कि आप मछली ही खा रहे हो फ्रेंड्स। तो ये देखिए, आप चाहे तो काली या पीली सरसों ऐड कर सकते हो। ये भी फ्राई हो चुका है अच्छी तरीके से, ऐसा लग रहा है मछली ही फ्राई हुआ हो। तो ये बहुत ही निकाल लिया मैंने बारी बारी से सभी को प्लेट में।
आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका था। आप सूखा भी खा सकते हो दाल चावल के साथ, ऐसे भी खा सकते हो, बट यहाँ हम इसका ग्रेवी बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं। तो हमने यहाँ सरसों का तेल डाल दिया है। Then डालेंगे इसमें जीरा, इसको चटकने देंगे। आप चाहें तो यहाँ मेथी भी ऐड कर सकते हैं, पाँच फोरन भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ जीरा किया है, मुझे जीरा का ही टेस्ट सबसे बेस्ट लगता है। Then मैं डाल दूँगी सूखी मिर्च रेड वाली, और मैंने यहाँ, अम, पीस वो पेस्ट बनाया हुआ था, अदरक और लहसुन का कूट लिया था, और then इसको डाल देंगे, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे इसको। इसके बाद मैंने एक बड़ा सा कटा हुआ चॉप्ड प्याज लिया हुआ है इसमें डालने के लिए। तो यहाँ मैंने चॉप्ड प्याज लिया हुआ आप देख सकते हैं, और इसको भी फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट तक, थोड़ा हमारा गोल्डन ब्राउन हो जाए तो ये हो चुका है। Then इसमें डाल नमक ऐड करेंगे ताकि ये जल्दी फ्राई हो जाता है और मसालों का ना स्वाद बढ़ जाता है। और इसी में हम टमाटर ऐड कर लेंगे और इसे भी अच्छे तरीके से हम पकने के लिए दो से तीन मिनट कवर करके सॉफ्ट होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से ये हमारा टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसी में जो भी मसाला हमारा बचा हुआ था ना, हमने जो पीसा हुआ था, आप देखा दिखाए थे आपको, वो सारे इसी में डाल के ऐड कर लेना है हमको। और ये दिन डाल देंगे हम यहाँ रेड चिली पाउडर ऐड कर देंगे, और फिर हम इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर, फिर डालेंगे इसमें हम धनिया, हमने नहीं पीसा था तो यहाँ धनिया भी हम ऐड कर लेंगे और अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। तो आप चाहे जो मसाले में जो बचे हुए थे ना थोड़ा सा हमारा, तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैंने थोड़ा और ऐड कर दिया है। और यहाँ जीरा पाउडर डाल लेंगे हम, जीरा पाउडर भी ऐड करेंगे ही करेंगे। और अच्छे तरीके से इसे भून लेना है हमें। थोड़ा मैंने पानी ऐड किया क्योंकि कटोरी में हमारे थोड़े मसाले लगे हुए थे, तो इसलिए मैंने थोड़ा पानी डाल लिया और इसको कवर करके दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। दो से तीन मिनट के बाद मैंने इसको हटाया और यहाँ हमने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेना है मसालों में। तो यहाँ मैंने डाल लिया है, आप भी डाल लेना। और अच्छे तरीके से ये मिक्स हो चुका है और लगभग हमारा मसाला दो तीन मिनट और पकेगा। इसके बाद ये बिल्कुल अच्छे तरीके से आप देख सकते हैं भून चुका है, बहुत ही अच्छा कलर आया हुआ है फ्रेंड्स। और ये लीजिए अब हम ये पानी ऐड कर लेंगे। अगर आपको थिक ग्रेवी चाहिए तो कम पानी मिलाएं। चावलों को साथ ही तो चावलों के साथ बहुत ही बेस्ट लगता है, ऐसे रोटी पराठे के साथ भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ मैं चावलों के लिए बना रही हूँ तो थोड़ा सा पानी थोड़ा मैं और ऐड करूँगी और अच्छे तरीके से इसे मिला लेना है पानी को, देख सकते हैं। अब इसी में हमने जो भी फ्राई किए थे ना, देर लग रहा है ऐसे मछली डाल रहे हो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। तो बारी बारी से सभी को इसमें डिप कर लेंगे और इसे पाँच से दस मिनट के लिए हम कवर करके छोड़ देंगे। पाँच मिनट कवर करेंगे इसको।
और पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा उबाल आ चुका है। तो यहाँ बिल्कुल अब अच्छे तरीके से ये पक चुका है हमारा। देख सकते हैं arbi k patte k pakode ki sabji बहुत ही लाजवाब और डिलीशियस बनी थी फ्रेंड्स, सबने बहुत खाया हमने। और आई होप सो वीडियो पसंद आए। प्लीज़ फ्रेंड रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और देखने के लिए thank you so much friends.